महराज के आने का समय हुआ है चाहे कोई भी हो बंगल से आना पड़ेगा आप आगे आए कोई बात नहीं आप जाए आओ आओ जल्दी जल्दी आओ पीछे अभी बहुत लोग बागी है सबको आगे आना होगा इसके बाद तुम इसके बंदी बना लो इसे बाहु बली की धर्म पत्नी देव सेना पर आरोप है कि उन्होंने सेना नायक सेतुपती की उंगलिया काट दी राजमाता शिवगामी देवी की आग्या से श्री श्री भलाल देव महराज के समक्ष ये सुनवाई प्रारंब हो रही है अवश्य देव सेना क्या तुम्हें अपने अपराद के बारे में कुछ कहना है किसी सुनवाई के बिना ही मुझे हतकडिया पहना दी गई और पहले ही निर्ने हो चुका है कि मैं अपराधी हूँ ये कहां का न्याय है तुम निर्दोष साबित होने तक अपराधी हो, यही माहिशमती का दंड विधान है आदिवासी भी जिने घिनोना समझते हैं उन्तोर तरीकों को आप दंड विधान कैसे हैं तो ऐसे दंड विधान को आग लगा दीजे अपने न्याई शास्र को गंगा में बहा दीजे, अपने शासन को सूली पर चढ़ा दीजे जिस राज्य की मदी भरष्ट है, उसका माहिशमती जैसा बड़ा नाम छी देव सेना, इस महान सामराज्य के बारे में अगर एक और अपशब्द भी निकाला बड़ी-बड़ी प्रतिमाओं और उंचे-उंचे सिंगहासनों से महान सामराज्य नहीं बनता राजमाता एक विशाल रिदय से बनता है, लगता है वो यहां किसी के पास नहीं, धिक्कार है देख लिया महाराज, आपके सामने इतनी निर्रजदा के साथ बात कर रही है तो सोचिए मेरे सामने आपके बारे में कितनी तुछ बाते कहीं होगी सोच के देखिए महाराज रुट्रसाथ वास्तव में क्या हुआ था बताओ से तुपदी शेवाले भक्तों से भरा हुआ था महाराज देव सेना भी वहाँ दर्शन के लिए आई तब ही आपके आने का समय हो गया था तो मैंने उनसे कहा कि वो मुक्खे द्वार की जगा दूसरे द्वार से आए बाहु ये क्या वेभार है तुम पीडित को धमका रहे हो विनिती करने से सच बाहर नहीं आएगा महाराज अपनी हद पार कर रहे हो बाहु बली एक गर्भवती को बेडियों के साथ खाड़ा करके ये सभा पहले ही अपनी हद पार कर चुकी है मा चाहे गर्भवती हो या व्रद तुम हो या मैं न्याय विधान सब के लिए एक है जानते भी हो क्या हुआ था क्या हुआ था देव सेना शिवाले मैं सभी महिलाओं को एक तरफ बुलाया अंदर भेजने के बहाने वो सब पर हाथ डाल रहा था मेरे साथ भी वो यही करने वाला था तो उसकी उंगलिया काट दी गलत किया देव सेना औरत पर हाट डालने वले के उंगलिया नहीं काटते, काटते है उसका कराश